नमस्कार दोस्तों। दोस्तों zerodha में अगर long term का जो ऑप्शन है ये नहीं आ रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो is video में बताऊंगा। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि जिस इंडेक्स या फिर जिस स्टॉक पे आप आ, पैसा ऐड कर रहे हो, मतलब जिस स्टॉक को आप खरीदना चाहते हो उस पर long term पे आप इन्वेस्ट कर सकते हो है ये कि है कि नहीं। अग, आपको देखना है आप कहीं इंडेक्स पे तो नहीं ऐड करना चाह रहे हो। इंडेक्स में long term पे इन्वेस्ट करने के लिए अलग ऑप्शन होता है, ईटीएफ का ऑप्शन होता है, ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। लेकिन अगर आप स्टॉक ही में कर रहे हो लेकिन long term का नहीं आ रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करोगे? तो सिंपली आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए इस ऐप का जो सेटिंग है इसको ओपन करने का पड़ेगा, ठीक है। zerodha का जो ऐप है इसको सेटिंग जो है इसको ओपन करना है आपको। इसके बाद दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर जो सेटिंग का छोटा छोटा सा आइकन दिख रहा है, यहाँ पर मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको क्लियर डेटा का एक ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर क्लियर डेटा पे क्लिक करके आपको क्लियर कैच यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ से आप देख सकते हो जो भी कैचेस था ये क्लियर हो चुका है। अभी आपको प्ले स्टोर में जाना है और सिंपली सर्च करना है zerodha, zerodha काइट जो भी आपके मन में है सर्च कर लेना। तो यहाँ पर आपको अपडेट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो सिंपली आपको अपडेट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों अपडेट करने के बाद आपको zerodha का जो ऑप्शन है, मतलब zerodha का जो ऐप है इसको ओपन कर लेना है। उसके बाद लॉगिन कर लेना है। आप देख सकते हो यहाँ पर जो नया फीचर्स है यहाँ पर दिखा रहे हैं A T O alert triggers orders. तो यहाँ पर मैं प्रोसीड पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों जिस भी स्टॉक को आप long term में इन्वेस्ट करना चाहते हो, यहाँ पर long term का ऑप्शन नहीं आ रहा था, यहाँ पर आना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो एच बी एल पावर, यहाँ पर बाय पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हो कवर ए एम ओ आइसबर्ग यहाँ पर चेंज हो चुका है। और रेगुलर पे अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो long term का एक साइड में ऑप्शन है और यहाँ पर इंट्राडे का है। तो long term पे ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और ऑर्डर क्वांटिटीज़ पे क्लिक करके आपको स्वीप टू बाई का जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक कर देना है, तो ये बाई हो जाएगा। यहाँ पर मेरा बैलेंस कम है इसीलिए बाई नहीं हुआ, अगर आपका बैलेंस ठीक रहेगा तो यहाँ पर बाई हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम को इसी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो।